नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है daily revision mcq में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे SSC CGL के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन है, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि उपयुक्त सभी पर, जिसमें सबसे पहला प्राकृतिक संसाधन, दूसरा है बाजार का आकार, तीसरा है पूंजी निर्माण। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है जिनेवा में। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है जोग जलप्रपात। अगला क्वेश्चन है, जूट उत्पादन में सबसे प्रचुर प्रदेश कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि है पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से देश पाल्क स्ट्रेट से जुड़े हुए हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि भारत और श्रीलंका। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा 1933 तक संपादित समाचार पत्र का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है यंग इंडिया। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को फांसी की सजा दी गई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है राजगुरु को। अगला क्वेश्चन है, मोती मस्जिद निम्नलिखित में से किस नगर में स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि है आगरा में। दोस्तों आपके लिए क्वेश्चन है, ये मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आपको कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है 1906 में। अगला क्वेश्चन है, भारत में आने वाले प्रथम अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए, जो कि है ड्वाइट आइजनहावर। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य की समुद्री तटरेखा सबसे लंबी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है गुजरात। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के महत्वाकांक्षी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना नरेगा के साथ किस महापुरुष का नाम जोड़ा गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन जो कि महात्मा गांधी का। दोस्तों आपके लिए एक और क्वेश्चन है कि नरेगा का फुल फॉर्म क्या होता है, आपको कमेंट बॉक्स में ये भी बताना है। अगला क्वेश्चन है, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि 1986 में। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट एचडीआर कब जारी की गई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि अप्रैल 2002 में। अगला क्वेश्चन है, पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेती है, यह युक्ति किसकी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि जेबी से की। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के सैन्य विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन है, किस मद से प्राप्त राजस्व का बंटवारा केंद्र द्वारा राज्यों को नहीं करना पड़ता? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि है सीमा शुल्क।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित महिलाओं में से कौन अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम अध्यक्ष हुई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन है, भगत सिंह को निम्नलिखित में से किस कारण से फांसी की सजा दी गई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, जो कि है जनरल सैंडर्स की हत्या के कारण। अगला क्वेश्चन है, तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में एक आम सभा आयोजित की गई थी। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि लोकप्रिय नेताओं की गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अनुरोध पर 1938 में एक राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया गया, उसके माध्यम थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, साइमन प्रतिवेदन पर विचार करने के लिए बुलाए गए तीन गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले प्रतिनिधि कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि भीमराव अंबेडकर। दोस्तों आपके लिए एक और क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में आपको इसका आंसर कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सिविल सेवा में चुने गए पहले भारतीय का नाम था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि सत्येंद्र नाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, सन अठारह सौ सत्तावन के निम्नलिखित नेताओं में से किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है मंगल पांडे ने। दोस्तों आपके लिए एक और क्वेश्चन है कि मंगल पांडे किस छावनी से थे? अगला क्वेश्चन है, सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्रों की पद्धति की शुरुआत भारत में किसके द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि 1909 में मिंटो मार्ले सुधार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, जब भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई तो उस समय वायसराय थे। तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी, जो कि लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह कहा था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि लोकमान्य तिलक ने। अगला क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान केसरी का संस्थापक संपादक कौन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि बाल गंगाधर तिलक। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी का दांडी मार्च कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि मार्च 1930 में। अगला क्वेश्चन है, जब भारत को आज़ादी मिली उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि है एटली। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति बनने की योग्यता के लिए न्यूनतम आयु है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है 35 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, स्थानीय स्वशासन के किस स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था की संरचना हुई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी, जो कि है ग्राम खंड एवं जिला स्तर। अगला क्वेश्चन है, मृत्युदंड की सजा पाने वाले व्यक्ति को क्षमादान का अधिकार संविधान में सिर्फ किसे दिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि राष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन है, अध्यादेश जारी करने का अधिकार संविधान ने दिया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों को। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के सदस्यों की संख्या निर्धारित करने का आधार होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन है, जो कि राज्य की जनसंख्या।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों के प्रावधान की संस्तुति निम्नलिखित में से किसमें थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी, जो कि स्वर्ण सिंह समिति ने। दोस्तों, आज का अगला और आखिरी क्वेश्चन है, आपातकाल की घोषणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में निहित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो कि है अनुच्छेद तीन सौ बावन में। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।